Hello everyone, history Marathi reformers का आज तीसरा लेक्चर है। इसमें हम लोग Dadoba Pandurang Tarkhadkar इनके बारे में जानेंगे। बेसिकली इनका जन्म मुंबई में हुआ था 9 मई 1814 को। मुंबई का जो वसई का इलाका है, जहाँ पे तरखड़ नाम का एक गांव हुआ करता था, वहाँ पर इनका जन्म हुआ, जिसके कारण इनका सरनेम तरखड़कर पड़ा। इनके पेरेंट्स का नाम यशोदा और पांडुरंग है। ये पेरेंट्स का नाम आगे भी काम आएगा। आत्माराम और भास्कर ये इनके दो भाई थे जो इनसे छोटे थे। इनको पाणिनि ऑफ मराठी, राव बहादुर ऐसे टाइटल से पुकारा गया था। एजुकेशन, चार साल तक इन्होंने लोकल एजुकेशन पंतोजी के स्कूल से की। वहाँ पर इन्होंने संस्कृत, फारसी जैसी भाषाओं का अध्ययन किया। उसके बाद ये प्राइवेट हाई स्कूल में पढ़े और फिर 1825 को स्कॉलरशिप के ज़रिए ये बॉम्बे नेटिव एजुकेशन सोसाइटी में इनका दाखिला हुआ। वहाँ पर इन्होंने पोर्तुगीज़ लैंग्वेज भी सीखी। पढ़ाई में ही काफ़ी पहले से ही होशियार थे और 1833 में इन्होंने मराठी भाषेचे व्याकरण अपने दोस्तों के साथ मिलकर लिखने का विचार किया और आखिर में 1835 आते आते इन्होंने इस बुक को पब्लिश किया, जो कि गणपत कृष्णाजी प्रिंटिंग प्रेस से हुआ। 1835 में मध्य प्रदेश के जवारा के राजा के ये ट्यूटर भी बने और जहाँ पर इन्होंने फ़ारसी लैंग्वेज खुद तो सीखी ही सीखी, साथ में उस जवारा के नवाब को इंग्लिश भी सिखाई। बदले में इनको डेढ़ सौ रुपये सैलरी वहाँ पे मिलता था। <clears throat> पाँच साल के बाद मुंबई के एल्फिस्टन इंस्टीट्यूट में इनको असिस्टेंट प्रोफेसर की नौकरी लगी, जहाँ पर वो इंग्लिश पढ़ाया करते थे। 1844 में इन्होंने सॉल्ट सत्याग्रह में भी पार्टिसिपेट किया था। 22 जून 1844 को ये सूरत में इनकी ट्रांसफ़र हो गई और वहाँ पर इन्होंने मानव धर्म सभा स्टार्ट की। ये सभा इन्होंने दुर्गाराम मंछाराम और दिनमणि दलपत राय इन दो लोगों की हेल्प से की। तो ये डी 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 आप याद रखिएगा, डी मतलब दादोबा, दूसरा डी मतलब दिनमणि दलपत राय और तीसरा मतलब दुर्गाराम मंछाराम। इस मानव धर्म सभा का उद्देश्य क्या था? समाज में जो जातियों में जो भेदभाव होता है उस डिफरेंस को ख़त्म करना, सबका इक्वल इक्वालिटी ऑफ ऑल होना चाहिए। आइडल वर्शिप, अनटचेबल्स, वुमेन्स, इन सबको एजुकेशन मिलना चाहिए। इस जैसे मुद्दों पर ये सभा डिस्कस करती थी।
बट ये सभा कुछ समय बाद बंद पड़ गई। <clears throat> रीज़न, जो दुर्गाराम मंछाराम थे उनकी ट्रांसफ़र राजस्थान में हो गई और ख़ुद दादोबा मुंबई में शिफ्ट हो गए। इस कारणवश इस सभा को आगे चल के बंद करना पड़ा और कुछ सपोर्टर की कमी के कारण भी ये सभा ज़्यादा देर तक चल नहीं पाई। 1846 में दादोबा बॉम्बे के ट्रेनिंग कॉलेज के डायरेक्टर बने। दो साल बाद बॉम्बे एसोसिएशन के फाउंडेशन में दादोबा ने हेल्प की। उसी साल उन्होंने उपयुक्त ज्ञान प्रसारक सभा को फाउंड किया और उसको प्रिसाइड भी किया। और उसी सेम ईयर में 1848 में दादोबा ने ज्ञान प्रसारक सभा बॉम्बे के एल्फिस्टन कॉलेज के स्टूडेंट्स की हेल्प से बनाया। उस ज्ञान प्रसारक सभा के Dadoba Pandurang Tarkhadkar खुद प्रेसिडेंट थे, जबकि दादा भाई नौरोजी, विश्वनाथ मंडलिक और जस्टिस रानाडे उसके मेंबर्स थे। अगले साल 1849 में दादोबा ने परमहंस सभा नाम का स्टार्ट किया। ये एक सीक्रेट सोसाइटी था जो कि मुंबई में बेस्ड था। इसके प्रेसिडेंट दादोबा नहीं थे, ये आपको चीज़ याद रखनी है। आपको तीन नाम दे दिए जाएँगे जिससे आपको लगेगा मानव धर्म सभा, प्रार्थना सभा, परमहंस सभा, और हर किसी में आपको लगेगा कि दादोबा प्रेसिडेंट थे, लेकिन परमहंस सभा के प्रेसिडेंट दादोबा नहीं थे। इसके प्रेसिडेंट थे रामकृष्ण जयकर, जबकि Dadoba Pandurang, आत्माराम जो इनके छोटे भाई, लक्ष्मण शास्त्री हड़बे और भिकोबा चौहान इसके मेंबर्स थे। इसका भी उद्देश्य लगभग वही था कि जातियों में भेद को दूर करना, आइडल वर्शिप को ख़त्म करना, वुमेन्स और अनटचेबल के एजुकेशन के बारे में बात करना। इस परमहंस सभा को प्रमोट करने के लिए उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम है परमहंसी ब्रह्म धर्म। परमहंस सभा के मेंबर एक समय आ गया था कि हज़ार तक आ चुके थे, लेकिन बाद में इस सभा को बंद करना पड़ा। इसका कारण ये कि एक बार ये जैसे मैंने बताया सीक्रेट सोसाइटी थी, ताकि ब्राह्मण्स का जो डोमिनेंस था समाज में वो काफ़ी था, तो इसी कारणवश इस चीज़ को सीक्रेटली बनाया गया था ताकि जो भी ये कार्य करे वो ब्राह्मण्स को ओपनली पता ना चले। बट एक बार किसी मेंबर ने इनका जो रजिस्टर था जिसमें सारे मेंबर्स के नाम लिखे हुए थे वो रजिस्टर चुरा लिया था और वो रजिस्टर डिस्क्लोज कर दिया था। इसके कारणवश सबके नाम बाहर आ गए और इस सभा को बंद करना पड़ा। इस सभा की खास बात क्या थी, ये लोग क्या करते थे, इस सभा के माध्यम से सभी लोगों को कहते थे कि आपको चाय पीना है, आपको पाव खाना है, आपको अनटचेबल्स के हाथ का पानी पीना है। अब आप सोचोगे कि चाय पीना और पाव खाना कौन सी बड़ी बात है, लेकिन उस समय अगर जो इंसान चाय पी लिया वो ब्रिटिश हो गया, जिस इंसान ने पाव खा लिया वो पोर्तुगीज हो गया, क्रिश्चियन हो गया। इस तरह की उस समय की मान्यता थी। तो इस तरह के काम करने की वजह से ये सभा काफ़ी फेमस हो गई थी।
1836 में जो मराठी भाषेचे व्याकरण उन्होंने पहली शुरू की थी किताब, उसका सेकंड एडिशन 1850 में आया। और इस सेकंड एडिशन को मेजर थॉमस कैंडी और कृष्णाजी चिपळूणकर ने काफ़ी हेवीली स्ट्रिक्टली स्क्रूटिनाइज किया, काफ़ी जांच पड़ताल की इसकी, और इस सेकंड एडिशन को अमेरिकन मिशन प्रेस से पब्लिश किया गया। अठारह में दादोबा अहमदनगर के डेप्यूटी कलेक्टर बने और उसके पाँच साल के बाद अठारह सौ सत्तावन में ऑल ओवर इंडिया रिवोल्ट हुआ। वो रिवोल्ट अहमदनगर में भी देखने को मिला। वहाँ पे एक ट्राइब रहा करती थी जिसका नाम था भील ट्राइब। उस भील ट्राइब ने उस इलाके में काफ़ी रिवोल्ट मचा के रखा था। उस रिवोल्ट को शांतपूर्व तरीके से दादोबा ने ख़त्म करवाया। इसी कारण से उनको राव बहादुर की पदवी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा दी गई। अठारह सौ सत्तावन में मराठी भाषेचे व्याकरण का तीसरा एडिशन आया। अठारह सौ बासठ में दादोबा को अपने सुपेरियर्स के साथ कुछ मतभेद की वजह से रिटायरमेंट लेना पड़ा। अठारह सौ पैंसठ में दादोबा ने मराठी लघु व्याकरण छापना शुरू किया और अठारह आते आते इसके 12 एडिशन पब्लिश हो चुके थे और 1944 में इस मराठी लघु व्याकरण के एक लाख कॉपीज बिक चुकी थी। 1871 में जब Dadoba Pandurang रिटायरमेंट सब छोड़ छाड़ के बैठ चुके थे, तब उन्होंने सर जमशेद जी जीजी बॉय <clears throat> जरथोस्ती मदरसा से पांडुरंग दादोबा ने संस्कृत पढ़ाया लोगों को। तो ये आपको याद रखना है। अठारह में उनके दो बेटों की मृत्यु का झटका सहन ना करने की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। कुछ उनकी फेमस राइटिंग्स। 1836 में दादोबा ने मराठी भाषेचे व्याकरण लिखी। उसी साल उन्होंने मराठी नकाशाचे पुस्तक लिखा। उसके दो साल के बाद 1838 में उन्होंने धर्म विवेचन जो कि किताब लिखी, जिसमें उन्होंने अपना नाम एक जगतवासी आर्य रखा था। कारण सिंपल है, उस समय जैसे आपको मैंने बताया कि ब्राह्मण्स का काफ़ी डोमिनेंस हुआ करता था, तो ब्राह्मण्स को पता ना चले कि ये कौन उनके बारे में लिख रहा है, इसीलिए उन्होंने अपना नाम छुपा के रखा। 1846 में आत्मचरित्र उन्होंने किताब लिखी। 1850 में सेकंड एडिशन आया मराठी भाषा व्याकरण का। 1857 में उसका थर्ड एडिशन आया। 1865 में उन्होंने लघु व्याकरण लिखा। 1884 में उन्होंने शिशु बोध लिखा। बेसिकली 1884 मतलब उनके मरने के दो साल के बाद, तो ये चीज़ पॉस्थुमसली पब्लिश्ड हुई, मरणोपरांत पब्लिश्ड हुई। उनके जो पेरेंट्स का नाम था यशोदा और पांडुरंग, उनके नाम पर उन्होंने किताब लिखी यशोदा पांडुरंगी। बेसिकली एक मोरोपंत नामक व्यक्ति की ने केकावली नाम की किताब लिखी थी। उस किताब को क्रिटिसाइज करने के लिए उन्होंने यशो पांडुरंग यशोदा पांडुरंगी नामक किताब लिखी। कुछ फेमस टाइटल्स, उनको पानिनी ऑफ मराठी लैंग्वेज के नाम से भी जानते हैं और ये टाइटल उनको लोकहितवादी ने दिया था। क्यों दिया था? बेसिकली जब आपको मैंने कहा था कि वो जब एल्फिस्टन स्कूल में जब पढ़ते थे तब वहाँ पर उन्होंने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर 1836 में मराठी भाषेचे व्याकरण नाम की किताब लिखी। उस किताब के कारण उन्होंने मराठी लिटरेचर में इतना कंट्रीब्यूशन दिया है, इसी बात से उनको लोकहितवादी ने पानिनी ऑफ मराठी कहा था। इनको पहले व्याकरणकार, भाष्यकार इस नाम से भी बुलाया जाता है। कुछ फेमस इनकी तीन सभा हमने जो देखी, 1844 में मानव धर्म सभा जो कि थी सूरत में, 1848 ज्ञान प्रसारक सभा जो कि मुंबई में थी, और 1849 में Paramhans Sabha which is also in Mumbai. ये कुछ एमपीएससी के लास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं, इसको आप देखिए, सॉल्व कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। Thank you so much.